नमस्कार, कैसे हैं आप? अक्सर मैं बात करता हूं कि पूरा खेल परसेप्शन का होता है। किस तरह की सालों की राजनीति चलती रही और कैसी पत्रकारिता परसेप्शन की चलती रही, उस षड्यंत्र को समझना जरूरी है। इसीलिए लगातार हमारा प्रयास उस षड्यंत्र को समझने का होता है। आज गहराई से उस विषय से हम पूरे इस नैरेटिव के खेल को समझते हैं जो मध्य प्रदेश में प्रवेश शुक्ला नामक bjp के कार्यकर्ता के पेशाब कांड से हुआ। अब मध्य प्रदेश की पुलिस ये पता कर ली है यह वीडियो पुराना है, तो एक पुराने वीडियो से षड्यंत्र कैसे रचा गया उस खेल को समझिए। प्रवेश शुक्ला bjp के एक विधायक का सहयोगी बताया गया। उसने एक दलित गरीब व्यक्ति के ऊपर मूत्र विसर्जन किया, उसके वीडियो बनाए। वो वीडियो साल डेढ़ साल बाद रिलीज किया गया और उसके बाद बवाल मचाया गया कि कैसे एक ब्राह्मण के द्वारा दलित आदिवासी का के ऊपर उत्पीड़न होता है, अत्याचार होता है। फिर उसके बाद सवाल पूछा जाने लगा राज्य की सरकार से, यदि ये मुसलमान होता तो क्या होता। जरा सुनिए एनडीटीवी के रिपोर्टर का मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्र से सवाल जवाब।
देखो, कानून अपना काम कर रहा है, व्यक्ति गिरफ्तार हो गया है। कृत्य बहुत घृणित था, कृत्य बहुत निंदनीय था। ये भाजपा की सरकार है, यहाँ कानून का राज है। घटना ध्यान में आते ही माननीय मुख्यमंत्री जी ने तत्काल एनएसए की कार्रवाई और कानूनी कार्रवाई उस पर कर दी थी। रात में उसको गिरफ्तार भी कर लिया है और अतिक्रमण पर बुलडोजर भी चलेगा। देखिए, जहां अतिक्रमण होता है वहां कानून अपना काम करता है और इसलिए कानून वहां पर अपना काम करेगा प्रदेश में।
इसके दूसरे खंड को भी सुनिए जिसमें वो रिपोर्टर पूछ रहा है कि यदि दूसरे समुदाय के लोग होते तो क्या करते।
एक वीडियो आया है नरसिंहपुर में सर, एक वीडियो आया है जिसमें भी एक महिला को कार से घसीटते हुए पुलिस वाले ले जा रहे हैं।
कहां का? वहां तीनों पुलिस के जो जवान थे वो तीनों को निलंबित कर दिया गया है। इंदौर में ये विषय आया था और उसमें तीन लोगों पर कानूनी कार्रवाई करके गिरफ्तारियाँ कर ली गई हैं।
सर सीबी वाले मामले में आप बोल रहे हैं कि अतिक्रमण होगा तो बुलडोजर चलेगा। congress बोल रही है कि अगर कोई दूसरा आरोपी होता
बुलडोजर चलाने की एक कार्रवाई और होने वाली है।
गुना में इस तरह का विषय आया था, वो अतिक्रमण में है जो हत्या की थी जिन लोगों ने, एहसास, अशफाक, इफ्तिखार, ये पाँच आरोपी हैं, गिरफ्तार हो गए पाँचों आरोपी, और अतिक्रमण होगा तो यहाँ भी बुलडोजर चलेगा।
सर, सर मेरा सवाल मेरा सवाल अधूरा रह गया सर सर मेरा सवाल अधूरा रह गया सर।
ढाबे के बारे में आया था।
फिर वो रिपोर्टर बुलडोजर पर सवाल करता है कि बुलडोजर क्यों नहीं चलाया जाता। मध्य प्रदेश की सरकार अगले ही दिन उसके ऊपर एफआईआर करती है, यूएपीए में मुकदमा दर्ज होता है और फिर 24 घंटे के अंदर उस प्रवेश शुक्ला का घर बुलडोजर से उड़ा दिया जाता है। जब बुलडोजर से उसका घर उड़ा दिया जाता है तो वही लोग सवाल करते हैं कि बुलडोजर जवाब नहीं है, यही असली खेल है। फिर वही रिपोर्टर सवाल करने लगता है कि बुलडोजर संस्कृति का विरोध होना चाहिए। दरअसल इनका खेल किसी प्रवेश शुक्ला के प्रति हमदर्दी नहीं है, उन माफियाओं के प्रति हमदर्दी है जिसके घर बुलडोजर से उड़ाए गए और Uttar Pradesh में योगी बुलडोजर बाबा बन गए। फिर उन माफियाओं को कि करोड़ों की संपत्ति छीन ली गई, उनके द्वारा अवैध कब्जाए जमीन पर गरीबों के आलीशान घर बने, उनके सपनों का घर बना। दरअसल यही इन खैरातियों को नहीं सुहाता है, लेकिन वो एजेंडा किसी प्रवेश शुक्ला के ब्राह्मण होने और उसके द्वारा पेशाब करने पर चलाते हैं। यह खेल कैसे चला, आगे कैसे गया, इस खेल को समझिए कि इन्हीं षड्यंत्रकारियों ने उसी मध्य प्रदेश में ठीक उसी समय उसी मध्य प्रदेश के एक शहर में आरिफ, शाहिद और अफजल द्वारा, मध्य प्रदेश के शिवपुरी की मैं बात कर रहा हूं, शिवपुरी में इन जिहादियों के द्वारा एक दलित के मुंह में मल डाल दिया गया और उसे जूते के माला पहनाकर घुमाया गया। लेकिन इन्हीं शरारती MEDIA ने जो दिन रात प्रवेश शुक्ला का मुद्दा उठाया, ऐसे घृणित मामले को लेकर एक स्टोरी नहीं की। आप खलियर हो चुके इन खैरातियों के यूट्यूब पे जाएंगे तो कोई खबर नहीं मिलेगी, लेकिन ये सब पेशाब वाले मुद्दे को अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक ले गए। यही परसेप्शन का खेल है, यही नैरेटिव का असली खेल है। इस खेल को समझिए कि कैसे इसी विषय से जुड़े हुए षड्यंत्र को लेकर के एनडीटीवी से बाहर हुआ, खुद को पेट पे लात खाया हुआ खैराती कहने वाला रवीश कुमार क्या कहता है।
मुख्यमंत्री के इस बयान के बाद प्रवेश शुक्ला को गिरफ्तार कर लिया गया, मगर समस्या उनके एक बयान से है जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही।
अपराधी की ना तो कोई जाति होती है, ना कोई धर्म होता है और ना कोई पार्टी होती है। अपराधी केवल अपराधी है, उसे सजा भुगतनी पड़ेगी।
अपराधी की ना तो कोई जाति होती है, ना धर्म होता है, ना कोई पार्टी होती है। अपराधी केवल अपराधी है, उसे सजा भुगतनी चाहिए। आदिवासी युवक पर पेशाब करने के अपराध से ना तो आप राजनीति को अलग कर सकते हैं, ना अपराधी की जाति को। यह चालाकी होगी। पेशाब करने की सोच क्या कान में गरम तेल डाल देने की प्रथा से नहीं आती है? फिर मुख्यमंत्री कैसे कहते हैं कि अपराधी की जाति नहीं होती और न धर्म होता है? आफ्ताब अमीन पूनावाला का कोई एक चेहरा नहीं हो सकता। बहुत सारे आफ्ताब अमीन पूनावाला बाप, भाई, दोस्त, प्रेमी, पति बनकर लड़कियों की हत्या कर रहे हैं। इसे धर्म के एंगल से मत देखिए।
यही नहीं, अब उस सनसनीबाज को सुनिए जो राजीव शुक्ला का की चेलागिरी से संपादक रहा सालों तक, आजकल खलियर है, यूट्यूबर है, कैसे ये षड्यंत्र इसी पेशाब मुद्दे को चला रहा है और इस पेशाब के साथ किस तरह से नैरेटिव गढ़ रहा है।
मुंह छिपाने के लिए इसने भगवा अंगोछा बांध रखा है। दूर से वीडियो में दिख नहीं रहा, क्या पता उस पर जय श्री राम भी लिखा हो। यह ऐसा कॉकटेल है जिसका सेवन करने वाले खुद को परम देशभक्त, भारत माता के सपूत और पक्के वाले सनातनी मानते हैं। जय श्री राम का नारा, भगवा चोला, अंगोछा या झंडा इन्हें बेलगाम होने की ताकत देता है। ये दलित, ये आदिवासी, ये एससी, एसटी, इनकी औकात क्या है हमारे सामने? ये तो इसी लायक है। यही सदियों पुरानी वो सोच है जिसकी गहरी जड़ें इस प्रवेश शुक्ला के भीतर भी बैठी होंगी। कोई आफ्ताब, महताब या इमरान नाम का गुनाहगार मिला नहीं कि उसके गुनाह को बड़ी साजिश के तौर पर स्थापित करने में पूरा इकोसिस्टम जुट जाता है। क्या इसको हिंदू मुस्लिम का मामला देकर एक तरह से एक धर्म को फिर टारगेट करने का बहाना खोजना ठीक है, या इसको इस तरह से देखना चाहिए कि आफ्ताब पूनावाला एक गुनाहगार है और एक लड़की का कातिल है? उसको कंस्पिरेसी कहना, उसके बहाने हिंदू मुसलमान एंगल देते हुए मुसलमानों को टारगेट करना, यह आपकी मानसिक विकृति के अलावा कुछ नहीं है।
दरअसल इन सब का नैरेटिव सालों पुराने मूत्र विसर्जन वाले उस पाप के माध्यम से भारत को बदनाम करने का था। इनका एजेंडा यही नहीं था, इनका एजेंडा माफिया मुख्तार और माफिया अतीक के फेवर में था ताकि उनकी खैरात उनसे पा सके, उन माफियाओं को जेल से निकाला जाए। एजेंडा दरअसल इसलिए है। ये एजेंडा लगातार चल रहा है।
इसीलिए इनके थंबनेलों को आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि खेल क्या है। ऐसा नहीं है कि पहली बार किया। रवीश कुमार ने तो दिल्ली दंगा मामले में जो असली अपराधी था आम आदमी पार्टी का, चूंकि वो तुष्टीकरण के समुदाय से आता था, इसीलिए ताहिर हुसैन उसे उसके पक्ष में खेल करना शुरू किया। इतना ही नहीं, दंगाई शाहरुख खान, शाहरुख जो पिस्टल लेकर के दिल्ली पुलिस पर हाथ चलाया था, उसे अनुराग मिश्रा बना दिया। ये खेल लगातार जारी था, जारी है। लेकिन इसके तार को यदि आप पीछे ले जाएं तो परसेप्शन और नैरेटिव का खेल और ज्यादा समझ में आएगा। 2002 में गुजरात दंगा हुआ। अयोध्या से साबरमती एक्सप्रेस अहमदाबाद जा रही थी, उसमें कार सेवक थे, वो भजन करते हुए जा रहे थे। उसी दौरान गुजरात में अहमदाबाद के पास ही गोधरा शहर, जहां एक खास समुदाय के लोग रहते हैं, उस गोधरा स्टेशन से पहले ही एक षड्यंत्र किया गया। गोधरा स्टेशन तक आते आते पेट्रोल से एक बॉगी जला दी गई। उनसठ निर्दोष लोग जल करके खाक हो गए। इस पर चुप्पी रही। लेकिन अगले दिन जब गुजरात में विरोध में दंगा हुआ, दो दिनों तक गुजरात जलता रहा। हिंदुओं ने उग्र प्रदर्शन किया, उसमें दोनों तरफ से लोग मरे। सरकारी आंकड़े जो भारत सरकार के थे, गृह मंत्री, उस समय के गृह राज्य मंत्री ने जो सदन में बयान दिया, उसके मुताबिक लगभग 900 से ज्यादा मुसलमान मरे और 200 से ज्यादा, 271 के आसपास हिंदू मरे। बावजूद इसके ऐसा बताया गया जैसे ये पूरा दंगा वन साइडेड था। याद रखिए, गुजरात दंगे में एक भी मुस्लिम पलायन करके प्रदेश छोड़ करके नहीं भागा, लेकिन भारत के किसी दूसरे कोने में मुसलमान नहीं गए गुजरात छोड़ करके, यही सत्य है। लेकिन कश्मीर में जब नब्बे के दशक में कश्मीरी पंडितों पर हमला किया तो वो आज भी पलायन करके ही भागे हुए हैं, वो वापस नहीं गए। कमाल की बात देखिए कि गुजरात का वो परसेप्शन आज भी गढ़ा जा रहा है, लेकिन कश्मीर पर कभी चर्चा नहीं हुई। षड्यंत्र देखिए, महात्मा गांधी की हत्या 1948 में की गई। गांधीवध के बाद आज तक 75 साल बाद भी उसकी चर्चा होती है। उस मामले में गोडसे को सजा दी गई। गोडसे का आरएसएस से कभी कोई वास्ता नहीं था।
आरएसएस से, हिंदू महासभा से वास्ता वास्ता वीर सावरकर का था। गोडसे खुद को सावरकर जी का चेला कहा कर, करता था और सिर्फ इसलिए क्योंकि सावरकर जी के साथ गोडसे के कुछ क्षण बीते हुए थे, वीर सावरकर को इसमें फंसाया गया और उसके बाद सावरकर को कुछ ही दिनों बाद बाइज्जत बरी कर दिया गया। लेकिन इस देश की शरारती MEDIA आज भी वीर सावरकर का अपमान करती है, आरएसएस का अपमान गांधी हत्या के लिए करती है। लेकिन कमाल की बात यह देखिए, इंदिरा गांधी की हत्या हुई, सिखों ने हत्या किया। इंदिरा गांधी की हत्या के बाद भारत के पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की हत्या हुई। इस देश के सिटिंग prime minister की हत्या, इस देश के पूर्व प्रधानमंत्री की हत्या इस देश पर एक बदनुमा दाग है। लेकिन कभी congress और उसके इकोसिस्टम ने उन हत्यारों के लिए परसेप्शन नहीं गढ़ा। इंदिरा गांधी और राजीव गांधी के हत्यारों की माफी के लिए सोनिया और राहुल ने मुहिम चलाया, जबकि इन राजीव जी की हत्या में एलटीटी आतंकवादियों की हत्या थी, की भूमिका थी, ये चीजें सामने आई। उन हत्यारों से प्रियंका वाड्रा जेल में जाकर के मिली। है ना परसेप्शन का ये खेल कितना खतरनाक खेल है। जिस महात्मा गांधी की हत्या में निर्दोष जो सजा हुई, उन्हें फांसी की सजा हो गई, उसे कोई बचाने नहीं आया, उसके पक्ष में कभी कोई नहीं बोलता। वीर सावरकर को बरी कर दिया गया, उन्हें फंसाया गया। भारत के इतिहास में सावरकर जैसा सेनानी नहीं हुआ, उनके जैसा समर्पण किसी ने नहीं किया, लेकिन उन्हें खलनायक बना दिया गया। इसे ही परसेप्शन का खेल कहते हैं। यही इकोसिस्टम यूं ही काम करता है। ऐसे ही नैरेटिव गढ़े जाते हैं देश के खिलाफ, भारत को, सनातन को बदनाम करने के लिए। ये पूरा नैरेटिव सिर्फ सनातन को और भारत को बदनाम करने का है। इसकी फंडिंग कहां से होती है, यह समझना बहुत जरूरी है। यह जानना जरूरी है कि पेशाब कांड का वीडियो, जो सालों पुराना वीडियो, एकाएक क्यों वायरल हुआ, क्यों यह दूर तलक गया, और पेशाब कांड के इस वीडियो को ही क्यों मुद्दा बनाया गया। ठीक उसी समय उसी MP में, शिवपुरी में जो एक दलित युवक के साथ जिहादियों ने किया, उस पर चुप्पी क्यों रही। इंटरेस्टिंग ये है कि उस चुप्पी को, के खेल को खुद वहां के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्र ने खोला और साफ-साफ बताया और बताया इन सबको सजा होगी।
शिवपुरी वाली घटना पे क्या सर कार्रवाई?
एक मानवता को शर्मसार करने वाली घटना है ये शिवपुरी के नरवर की, और तालिबानी कृत्य जैसा है, एक घृणित कृत्य किया है। और उससे ज्यादा घृणित बात यह है कि इस कृत्य को दबाने के लिए congress के लोगों के द्वारा प्रशासन को फोन किए गए। एक दलित व्यक्ति के साथ में एससी के व्यक्ति के साथ में जूते की माला पहनाई गई, उसके मुंह में मलबा भरा गया और उसके बाद में अमानुषिक अत्याचार किए गए उसके साथ। ये बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। गिरफ्तार कर लिए गए लोग और मैंने कहा है प्रशासन को कि इस पे एनएसए की कार्रवाई करें। इन लोगों पर अगर अतिक्रमण है इनके तो अतिक्रमण पर भी बुलडोजर की कार्रवाई तत्काल करें। इस तरह के कृत्यों को मध्य प्रदेश में बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। ये जो मूल रूप से आरोपी हैं, अजमल है, आरिफ है, शाहिद है और इस तरह के आरोपी हैं, ये इस्लाम है, आरिफ खान है, इस तरह के छह सात आरोपी हैं जिनने इस कृत्य को अंजाम दिया है। अत्यंत निंदनीय घटना है।
कमाल की बात है कि राज्य के गृह मंत्री के इस बयान के बाद भी इस मामले पर, इन जिहादियों पर कोई चर्चा नहीं है। यही नैरेटिव घटना है। दरअसल इन सबको फंडिंग कहाँ से होती है, ये जिम्मेदारी भारत सरकार की है कि नैरेटिव गढ़ने वाले खराती ये खेल क्या करते हैं। ये सामान्य मामला नहीं है। ये एक ऐसा पाप है, चाहे वो पेशाब कांड हो, चाहे वो मल मुंह में डालने का मामला हो, ये मानवता को शर्मसार करने वाला है। लेकिन इसके पीछे के षड्यंत्र को समझना बहुत ज़रूरी है। कैसे नैरेटिव गढ़े जाते हैं, कैसे देश के खिलाफ छल और षड्यंत्र किया जाता है। ये विश्लेषण यदि आपको पसंद आए तो इसे दूर तलक भेजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ताकि नैरेटिव के इस खेल को समझा जा सके। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद।